नमस्कार दोस्तों, आपने कॉमेंट किया वीडियो पर कि ACL के जितने भी फेसेस हैं सब की एक इंडिविजवल वीडियो बनाओ, मतलब की फेसेस को डिवाइड करके वीडियो बनाओ, तो ये वीडियो आ गया है, अब ही आज हम जो बात करने वाले हैं, वो फेस वन की बात कर करेंगे और जो फेस बन के अंदर इंपोर्टन चीज में आपको बता दू कि पहली बात तो यह कि यह जो जो भी आपको बताने वालों फेस वन से लेके फेस सिक्स तक ठीक है, इसमें एक चीज का ध्यान रखे कि यह सारी चीजे मैंने डॉक्टर और सर्जिन जो डॉक्टर के अंदर की है, जो भी चीजे उन्होंने बताइए वही चीज में आपसे अपने एक्सपीरिंस शेयर करने वालों जिससे कि आपको आगे जाके कोई प्रॉब्लम ना हो और आप सेफली एकसराइस कर पाएं, और मेक शॉर कोई भी चीज फॉलो करने से बहले अपने के लिए और जो इसके अंदर एकसराइस होने वाली है, उसके बारे में बात करते हैं कि एकसराइस फस्स है, वो साक रहते हैं वीडियो यहां पर आपको एक और चीज बताना चाहूंगा, अगर आपके नोन में किसी के भी नी पेन होता है, क्योंकि बहुत सारे हमारे घर में senior citizens होते हैं, और आज छल तो अगर आप नी पेन में भी एकसराइस करेंगे, तो आपको बहुत सारे बेनफेट्स मिलेंगे इस चीज के पहली एकसराइस होगा है, वह है हमारी foot movement, अब इस तरीके से आपको देख रहे हैं, पैल स्टेट रहेंगे आपके ठीक है, अब यह इस तरीके से यह, उसको foot pumps भी बोला जाता है, यह, अब आप देख रहे हैं, मेरी पूरी body एकदम स्ट्रेट है, खाली जी मूव क्या कर र रहे हैं, like this, अब जो हमारी exercise चल रही है, यह बहुत ही obvious चीज है कि अगर आप अभी exercise कर रहे होंगे, तो आप अपने bed पे होंगे, क्योंकि जब maniscus repair होता है, तो maniscus repair में 6 weeks तक आपको bed पर ही रहना होता है, क्योंकि जो भी आपका injured leg होता है, उसके अंदर आपको क्या होता है, कि आपको उस पर weight नहीं डालना होता, 6 weeks के लिए, although बहुत सारे cases में doctor क्या करते हैं, कि 4th week में है, तो manna करते हैं, जब आप 5th week के अंदर enter करते हैं, तो वहाँ पर फिर बोलते हैं, कि आप 2 के support से आप walk करना है, start करो, then 6 weeks तक आते आते हैं, आपका walker discontinue हो जाता है, well, प इसको तीन बार कर सकते हैं, जो face 1 है, आपको तीन बार ही करना है, क्योंकि doctor नहीं मुझे यही बोला था, well, so अब बढ़ते हैं exercise number 2 की तरफ, face 1 की हमारी second exercise है, वो है quards isometric with towel, अब इसमें पहले ही आपको चीज़ क्या चाहिए होगी, इसमें आपको एक towel चाहिए होगा, इसको हमें place करना है, अपने नीके नीचे, ठीक है, back straight रहेगी, as always, अब आपको क्या करना है, ये जो हमारा नी है, इसको ये towel प्रेस करना है, आपको पूरे force के साथ, पहले slowly slowly करेंगे, then धीरे-धीरे करेंगे इसको अपना जो force उसको increase करेंगे, like this, ये, इस piece में बहुत सारे लोग गलती करते हुए, और ऐसे उठा लेता है, उसको आपको नहीं उठाना है, इस तरीके से ये, अब ये जो exercise है, ये आपके quadrate steps के लिए बहुत ही benefit करने वाली है, अब आप सोच रहोंगे, बहुत सारे लोगे आपर सोचते कि ये हम क्यू कर रहे है, क्योंकि आप देखो होता है, ये आपके एक basic stage है, तब आप इस stage क्लियर करते हैं, फिर आपके आगे जाके जो आने वाले faces हैं, उसके अंदर ankle weights add होता है, फिर ankle weights के बाद आप जब में जाकर, इस exercise को करते हैं, इस तरीके से, क्योंकि होता है कि अभी आपका क्या है, ACL repair हुआ हो गया है, तो वो इसी वज़ा से होता है, कि जब आप एक basic level से start आपको करना ही पड़ता है, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर करना है, टॉबल को जितना धीर धीर करेंगे प्रेस करेंगे, जो टेंशन आपको feel होगी, ओपके chords में होगी, ये, आप इस, अब इसमें आपको तीन sets करने है, दस repetition करने है, और make sure हर rep पे आप at least 10 second का hold करें, अब ये करने के बाद, आप मान दीजे आपके right leg में surgery हुई है, तो आपको ये मतलब नहीं है कि आपको right से करना है, आपको left से भी करना है, दोनों जो आपके legs हैं उनको equally treat करना है, ये, इस तरीके से आप करेंगे, make sure आपकी जो फॉर्म वो खराब नहीं होना चाहिए, कहीं आप ये कर रहे हैं ये, ये नहीं आप देखरो बैक मिली ही वह है, एक्दम लूज है, बैक आपकी, स्ट्रेट रहनी चाहिए, बैक आपकी स्ट्रेट रहनी चाहिए, बैक आपकी के तरफ होना चाहिए, का फेस, इस तरीके से ये वाले एक्सराइज रहेगी, so let's move on to exercise number 3, face 1 की जो थर्ड एक्सराइज है, वो है ankle press, आप इसमें क्या करना है आपको, सेम ही जो towel है, इसका आपने roll बनाया था, उसको सामने रखे, अपने ankle के नीचे, आप इस तरीके से, आपको, यहाँ पर ankle को press करना है, इसमें भी सेम चीज़ करने हैं, आपको, आप यहाँ पर लोग गल्दिया करते हैं, यह करके, वो यहाँ से यह, चपकी आपकी यहाँ पर, देख रहो, मैं खाली ankle पर कर रहो, और पैर आपका एक्दम, जो है, अपने तरफ, इसका फेस, औ स्टारा जो force आपका ankle पर लगा देना है, स्टार्टिंग में धीरे करना है, दिन धीरे करके आपको force बढ़ाना है, सेम आपको, opposite leg के साथ, दोनों legs से, इसको करना है, और करे मियाज, इस तरीके से, सो इसमें भी आपको, तीन सेट्स रहेंगे आपके, और दस repetition रहेंगी, जिसमें कि ये, आपका जो, दस सेकेंड का आपको, होल्ड करना है, हर repetition के अंदर, let's move on to next exercise, इसके अंदर जो exercise number 4 है, वो है knee bending, अब knee bending क्या है, कि आपको 30 degrees तक ही knee bend करना है, अब important चीज़ क्या है, यह अब इतक सारी exercise कर रहे थे हो, और जो इसके बात करेंगे, फेस बन के अंदर, वो सारी आपको knee brace पहन कर ही करनी है, बस ये knee bending के अंदर ही आपको जो अपना knee brace है, इसको remove कर देना, तो अब इसमें क्या है, जब surgery तो इसमें क्या होगा, आपके जो sutures होंगे, आपके जिसको से recover कर चुका हूँ, लेकिन मैं आपको day one की बात बतातू, day one में आपको बहुत जादा pain फील होने वाला है, अगर आप होंगे, आपको समझ भी relate भी कर पा रहे होंगे, अब यहाँ पर एक चीज जो मैं अच्छे, अगर आपको अच्छे से knee bend करना है और अच्छे experience के लिए आप एक तो पहली जीज कहा है, जो आपकी surface है ना, वो एकदम plane surface हो, plane surface पे जो knee bend करने में आपको problem नहीं होगी, और आपने socks पैनी हो, socks पैन के करेंगे तो एक जो पूलते हैं उसको fraction मिलता है, उससे क्या है, आपका जो knee bend करने में easy रहेगा, अब आपने इस तरीके से यह 30 degrees तक move किया, फिर वापस से this, अब 30 degrees पे आने के बाद 10 seconds hold हैं आपे, इस बात का धाना, इस में आपको 3 repetition करनी है, 10, sorry, 3 sets करनी है, 10 repetition करनी है, जिसमें की हर repetition में आपको 10 seconds का hold करना ही करना है, अब सेम चीज तूसरे leg के साथ भी करनी है, आप exercise number 5S के अंदर, stretching, stretching में क्या करना ह आपको तो स्ट्रेच करने है, ब्रेस पैन के रखने है यह, अब आप easily बहुँ सारे लोग को दिक्कत होती है, अबने टो टूटच करने में, तो आप हलका सा कोशिच करें पहले यहां आने के फिर यहां, इसको बढ़ा दर है, तो जो आपको इसको बढ़ाते है, तो आपको इसमें टेंशन फिल उने वाली हो, यहां पर होने वाली हो, इसमें भी आपको तीन सेट्स करने है, दस रेपेटिशन, इच सेट में, और मेक शूर्ड़ सेगन का होल्ड भी यहां पर आप करें, एक्सराई नमबर सेक्स, स्ट्रेट लेग रेस, आप क्या करना है, इस तरीक आप जो लोग गलतिया करते है यहा देख रहो मेरा पर सया इसी फाहर आपक रहना आपका इना अगंधम स्ट्रेइट बस एदेखो मेया पोजिशेन देखो फुट की पोजिशन कर पोजिशन करने 10 अगयर एस तरीके से मैं यृ टिर 1510 की आपको आप को एन ने 0 और उसके बाग नीचे थर्टी डिग्री से फिर उठाओ उसको दस से किंड का होड रहे का यहां पर और तीन सेट करने हैं दस रेपिटिशन करनी है दस से के अंदर आपको ओल्ड करना है अब जो लास एक्सराइज है फेस वन की विचिस एक्सराइज नमबर सेवन जिसमें आपको करना क्या है साइड लेट जाना है और थर्टी डिग्री पेस करना है अब यह देख रहो मेरे पाल की पुजिशन मेरा बारा से लूज नहीं है इसको मैंने से किया हुआ एकदम स्ट् पूरे अगर मैक्सिमुम इसको बेनिफिट चाहिए तो आपको अपना जो लेग है न पूर एकदम से स्ट्रेट करके रखना है इस तरीके से थर्टी डिग्री स्के रेस करना है तीन सेट्स करना है दस रेपेटिशन करेंगे दस सेकिंड का हर एपेटिशन के अंदर होल्ड करेंगे लाइक दस ऊब ऑड़ आपको दोनों लेक्ट से करना है आपने इससे कर लिया और फिर आपने सेमी चीज़ को इससे कर लिया थर्टी डिग्री से जाथा नहीं करना है अगर आपकी सरच्छरी नहीं हुई है जैसे मैंने बताया कि यह वाली इससारे लोग नीपें म और यह सरजरी के नेक्स से यह स्टार्ट हो जाती एक्सराइज तो 30 डिग्री ही आपको रेस करना है अब आपको यह जो फेस्ट वन की एक्सराइज जैसे मैंने पूरे वीडियो में बताए कि आपको टू वीक्स तक यह फॉलो करनी है और उसके बाद क्या होगा फेस्ट वीक्स हमारी स्टार्ट होगी अगर आप चाहते हैं मैं फेस्टू पर वीडियो बनाओ तो मुझे कॉमेंट करके बताएं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत बहुत बन्याद